नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं BMF champion Max Holloway के बारे में, जहां पर वो फेदरवेट चैंपियन ilia topuria की बात करता है और उन फैंस को रिप्लाई देता है जो ये बोल रहे हैं कि उसे अपनी बीएमएफ बेल्ट को भी लाइन पे लगाना चाहिए। तो बेसिकली Max Holloway अपनी बंच ऑफ फाइट्स के ऊपर रिएक्ट कर रहा होता है और यहां पर मेन चीज आती है जो उसने जस्टिन गेची के साथ फाइट की थी ufc 300 में, उसको लेकर जब Max Holloway रिएक्ट करता है तो उसका ये कहना था कि काफी लोगों की फेवरेट क्लिप है जब वो जस्टिन गेची को लास्ट सेकंड में नॉकआउट करता है, बट उसकी ये फेवरेट क्लिप नहीं है बल्कि उसकी फेवरेट क्लिप ilia topuria की है जिधर वो उसके नॉकआउट पर रिएक्ट कर रहा होता है। ilia topuria की रिएक्शन को देखकर ऐसा लगा कि वो लॉस्ट हो चुका है, उसे नहीं पता है वो कहां पर है, और इलिया उस नॉकआउट से इतना ज्यादा शॉक हो गया था कि वो ह्यूमन डायमेंशन में भी नहीं लग रहा था। अब इसके बाद बीएमएफ बेल्ट की बात आती है तो यहां पर Max Holloway ये कहता है कि इलिया ने उसे बहुत बार बोल दिया है और इलिया के जो फैंस हैं वो भी उसे कंटिन्यूअसली हरास करे जा रहे हैं कि वो क्यों नहीं अपनी बीएमएफ बेल्ट को लाइन पे लगाता है। तो वो सबको ये क्लियर कर देना चाहता है कि ये उसके हाथों में नहीं है, बीएमएफ बेल्ट हमेशा लाइन पे नहीं लगती है, ये हम पहले भी इस बेल्ट के चैंपियन से देख चुके हैं और ये टोटली डिपेंड करता है dana white और ufc के ऊपर कि वो इस बेल्ट को लेकर फाइट कब करवाना चाहते हैं। अब यहां पर तुमने नोटिस किया होगा कि Max Holloway बहुत ज्यादा स्किनी लग रहा है और ये इसलिए क्योंकि Max Holloway को बहुत ज्यादा वेट को कट करना पड़ता है 145 पाउंड्स बनाने के लिए, जहां पर ऑब्वियसली उसने अभी तक अपने वेट को कट करना स्टार्ट कर दिया है, तो इसीलिए उसकी एनर्जी इतनी ज्यादा हाई नहीं लग रही है और वो थोड़ा सा डल लग रहा है एंड ऑल्सो उसके वेट को देखकर लग रहा है कि वो काफी ज्यादा स्किनी है। और अब moving on to the next update, तो अब बात करते हैं अरमान सरूकियन ने क्या कहा light weight champion islam makhachev के बारे में। तो अरमान सरूकियन की रिसेंट ट्रेनिंग वीडियो रिलीज हुई है जहां पर उसका शॉर्ट में एक इंटरव्यू भी लिया गया और वहां पर वो इस्लाम की बात करता है जिधर वो कहता है कि islam makhachev एक काफी अच्छा फाइटर है, वो डेफिनेटली एक रीजन की वजह से लाइट वेट का चैंपियन है, बट उसकी ओपिनियन में islam makhachev एक अनबीटेबल फोर्स नहीं है, बल्कि उसे लगता है कि islam makhachev को हर एक डिपार्टमेंट में बीट किया जा सकता है। islam makhachev को फाइट में आउटस्मार्ट किया जा सकता है, अनलाइक प्राइम khabib नुरमागोमेडोव जिसे कुछ भी कर लो khabib को आउटस्मार्ट नहीं किया जा सकता था। khabib अपनी रेसलिंग में इतना ज्यादा बेटर था कि उसे बीट करना बहुत ज्यादा मुश्किल था, बट जब बात आती है islam makhachev की तो उसे नहीं लगता कि इस्लाम की रेसलिंग इतनी ज्यादा डोमिनेंट है। अब I think so जो अरमान ने बोला है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर हम khabib की टॉप फाइट्स को उठा के देख लें, वेरस अभी तक इस्लाम ने जितने टॉप फाइट्स किए हैं उन्हें उठा के देख लें तो डेफिनेटली कोई कंपैरिजन ही नहीं है, क्योंकि khabib ने अपने टॉप ओपोनेंट्स को बहुत इजीली हरा दिया था। वेरस islam makhachev की बात करें तो फॉर श्योर उसने टॉप फाइटर्स के अगेंस्ट थोड़ा सा स्ट्रगल किया है। ऑल्सो हम ये देख सकते हैं कि दोनों के बीच में एक कॉमन फाइटर भी है, यानी कि डस्टिन पोरियर, जिधर khabib के साथ प्राइम वर्जन था डस्टिन का, वेरस इस्लाम के साथ जिस डस्टिन ने फाइट की थी वो थोड़ा बहुत डिक्लाइन हो चुका था, बट स्टिल हम डिफरेंस को देख सकते थे कि khabib ने तो बहुत इजीली डस्टिन पोरियर को बीट कर दिया, बट islam makhachev को थोड़ी सी प्रॉब्लम आई थी डस्टिन पोरियर को बीट करने के लिए।
अब इसके बाद moving on to the next update, तो यहां पर भी islam makhachev के बारे में एक और फाइटर ने बात की है, जिधर ये है वेल्टरवेट फाइटर Shavkat Rakhmonov. तो Shavkat Rakhmonov ने islam makhachev और वेल्टरवेट चैंपियन belal muhammad के बारे में बात की है, जिधर दोनों को लेकर मैं काफी शॉर्ट में बताऊं तो बेसिकली शावकात से पूछा जाता है कि अगर वो ufc 310 में विन कर जाता है और वेल्टरवेट का चैंपियन बन जाता है, वेरस दूसरी साइड से इस्लाम बोलता है कि उसे वेल्टरवेट डिवीजन में मूव करना है, तो क्या फिर वो islam makhachev के साथ फाइट करेगा या फिर belal muhammad की तरह वो डिक्लाइन कर देगा islam makhachev के साथ फाइट करना। तो यहां पर शावकात कहते हैं कि अगर islam makhachev ने खुद चाहा कि वो वेल्टरवेट डिवीजन में मूव करके उसके अगेंस्ट फाइट करे, देन why not, वो रेडी है islam makhachev के साथ फाइट करने के लिए। वो खुद से नहीं चाहता कि वो islam makhachev के साथ फाइट करे क्योंकि उसने सबको बहुत अच्छे से ट्रीट किया है, बट अगर इस्लाम चाहता है उसके साथ फाइट करना तो फिर वो रेडी है इस्लाम के साथ फाइट करने के लिए, वो इस ऑफर को रिफ्यूज नहीं करेगा। मुझे तो काफी सही लग रहा है जो शावकात ने बोला है, क्योंकि फाइट ना करने की बात तब आती है जब कोई ब्रदर हो, कजन ब्रदर हो या फिर सेम रीजन से बिलोंग करते हो, बट अगर दोनों में कोई रिलेशन ही नहीं है देन व्हाई नॉट फाइट. और क्योंकि शावकात किसी के साथ भी रेडी है फाइट करने के लिए, तो इसीलिए मेजोरिटी लोग चाहते हैं कि शावकात न्यू चैंपियन बन जाए, ना कि belal muhammad। तो अब जैसे कि शावकात ने कहा है कि वो सबको बहुत अच्छे से ट्रीट करता है, तो ये बात भी समवट ट्रू है, क्योंकि जब belal muhammad की बात आती है तो Shavkat Rakhmonov का ये कहना था कि वो रियली बिलीव करता है कि belal muhammad की फाइट उसके लिए एक इजी फाइट नहीं रहने वाली है, बल्कि ये उसके लिए एक बहुत टफ फाइट रहेगी, क्योंकि belal muhammad एक काफी अच्छा फाइटर है, बट वो मेक श्योर करेगा कि उसे जितने भी हार्ड वे से फाइट करने पड़े वो फाइट को विन करके न्यू वेल्टरवेट का चैंपियन बने। और अब moving on to the next update, तो अब बात करते हैं ufc 312 के बारे में, जहां पर यह अनाउंसमेंट की गई है कि ufc 312 9 फरवरी सिडनी ऑस्ट्रेलिया में होने वाली है। और इसी को लेकर former featherweight champion Alexander Volkanovski का यह कहना था कि वो कुछ भी करने के लिए रेडी है इस कार्ड में होने के लिए, क्योंकि ये कार्ड उसकी कंट्री में हो रहा है, तो डेफिनेटली वो पूरी ट्राई करेगा कि वो इस कार्ड में फाइट करे। तो अब ये क्वेश्चन आता है कि अलेक्जेंडर फिर किसके साथ फाइट करेगा, तो यहां पर अलेक्जेंडर का ये कहना था कि डेफिनेटली वो ट्राई करने वाला है कि वो ufc 308 के विनर यानी कि ilia topuria और Max Holloway के विनर के साथ ऑस्ट्रेलिया में फाइट करे, बट अगर तब तक चैंपियन रेडी नहीं हो पाया और उसे ये फाइट नहीं मिली तो फिर वो चाहता है कि वो डिएगो लोपेस के साथ फाइट करे for the interim featherweight belt. तो इसको लेकर डिएगो लोपेस ने भी रिएक्ट किया है, जहां पर वो कहता है कि फरवरी उसके लिए साउंड गुड कर रहा है, यानी कि बेसिकली वो रेडी है फरवरी में फाइट करने के लिए। अब क्योंकि ufc 308 और 312 के बीच में सिर्फ अप्रोक्सीमेटली 3 मंथ्स का टाइम है, तो I think so Alexander के लिए ये काफी मुश्किल होगा कि 308 के बाद जो भी फेदरवेट का चैंपियन बने उसे कन्विंस करना कि वो 312 में उसके साथ फाइट कर ले। दूसरी तरफ ये आइडिया मैं बहुत बार बोल चुका हूं कि मैं तो जरा भी लाइक नहीं करता कि अलेक्जेंडर फाइट करे डिएगो लोपेस के साथ या फिर किसी भी और फाइटर के साथ, क्योंकि उसका टाइटल शॉट ऑलरेडी तो कंफर्म हो चुका है। और अब moving on to the next update, तो अब बात करते हैं हैवीवेट चैंपियन जॉन जोन्स के बारे में। तो रिसेंटली जॉन जोन्स ने उन फैंस का रिप्लाई दिया है जो बेसिकली उसे ट्रोल करते हैं, जहां पर वो अपनी फिजिक की फोटो डालता है और कपल ऑफ ट्वीट्स करता है, जहां पर पहले वो कहता है कि पहले उसके हेटर्स उसे ट्रोल कर रहे थे कि वो फैट लग रहा है, बट अब जब वो फाइट से पहले शेप में आ चुका है तो फिर उसे लोग हेट कर रहे हैं कि उसने स्टीरॉइड्स को लिया है। ये सारे जो भी ट्रोल्स कर रहे हैं इनकी ड्रीम्स कभी भी सच नहीं बन पाई हैं और ये सिंपली कह रहे हैं कि वो स्टीरॉइड्स पे है। अब टू बी ऑनेस्ट इस फोटो में हम देख सकते हैं कि जॉन जोन्स की एब्स दिख रही हैं, तो फॉर श्योर उसने बहुत ज्यादा वेट को लूज किया है, उसने प्रॉपर हार्डवर्क किया है एंड टू बी ऑनेस्ट इस पॉइंट पर मुझे नहीं लगता कि जॉन जोन्स कभी भी रॉइड्स लेने वाला है। और अब moving on to the next update, तो अब बात करते हैं हमज़ात चिमाएव के बारे में, जहां पर कल की वीडियो में मैंने दिखाया था कि हमज़ात चिमाएव की शैडो बॉक्सिंग काफी इंसेन लग रही है और अब रिसेंटली हमज़ात चिमाएव की एक और वीडियो निकल के आई है जहां पर वो इस साल के ओलंपिक रेसलिंग में गोल्ड मेडलिस्ट के साथ रेसलिंग कर रहा होता है। और I know कि ये क्लिप काफी शॉर्ट है, बट जितनी भी ये क्लिप है उसमें हमज़ात चिमाएव काफी अमेजिंग दिखा। And that's it for today guys. आज की फाइट वीडियो में बस इतना ही। अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।